The midnight library ये एक ऐसी नॉवल है जो शो करती है इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज़ ऑफ लाइफ, कि लाइफ में कुछ सर्टेन नहीं है, आपके हर एक चॉइस के अलग कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। I like this novel and it's a must read. The midnight library 2020 में पब्लिश्ड एक फिलोसॉफिकल फिक्शन है जिसे ब्रिटिश ऑथर Matt Haig ने लिखा है। इस नॉवल की मेन थीम्स हैं choices, regrets, relationships, forgiveness, philosophy and the meaning of life. Haig इन सबको एड्रेस करते नज़र आते हैं। नॉवल का मेन कैरेक्टर है Nora Seed, जिसके अराउंड पूरी कहानी रिवॉल्व करती है। Nora एक मोनोटोनस ऑर्डिनरी लाइफ जी रही होती है। She feels unwanted and unaccomplished. एक पॉइंट आता है जब उसकी लाइफ में ढेर सारे back to back unfortunate events हो जाते हैं। Nora का कैरेक्टर फुल ऑफ रिग्रेट्स है, जो अपनी लाइफ से बिल्कुल खुश नहीं होता। उसे फील होता है लाइफ में ना लव है, ना हैप्पीनेस, ना कोई पर्पस और मीनिंग, कुछ भी तो नहीं है। वो डिप्रेशन में चले जाती है ये सोच सोच कर कि काश पास्ट में जो डिसीजंस लिए थे वो ना लिए होते तो आज उसकी लाइफ कितनी अच्छी होती। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली Nora को लाइफ में अब जीने की कोई वजह नहीं दिखती। वो डीपली होपलेस एंड सैड हो जाती है। उसे लगता है लाइफ वर्थ लिविंग नहीं है एंड that's how Nora अपनी लाइफ एंड करने का डिसीजन लेती है। सुसाइड अटेम्प्ट करने के बाद Nora एक लाइब्रेरी में पहुंचती है जिसे कहते हैं the midnight library. ये लाइफ एंड डेथ के बीच एग्जिस्ट करती है एंड यहीं से Nora की फिलोसॉफिकल जर्नी शुरू होती है। नॉवल की शुरुआत होती है एक सीन से जब Nora 19 साल की है। वो स्कूल की लाइब्रेरी में बैठी है एंड लाइब्रेरियन जिनका नाम मिसेस एल्म है, Nora के साथ चेस खेल रही होती हैं। Nora को स्विमिंग का काफ़ी शौक होता है एंड वो उसे प्रोफेशनली परस्यू करना चाहती है, बट उसके डैड नहीं चाहते कि Nora स्विमर बने, इसलिए उसने स्विमिंग रिसेंटली गिव अप की होती है, जिस वजह से Nora काफ़ी सैड होती है, अपने फ्यूचर को लेके काफ़ी परेशान होती है। मिसेस एल्म Nora की प्रॉब्लम से अच्छे से वाकिफ़ होती हैं। वो Nora को बार बार याद दिलाती हैं कि Nora लाइफ में जो चाहे वो कर सकती है, कहीं भी जा सकती है, she has too many options. फिर कुछ देर बाद मिसेस एल्म को एक फ़ोन आता है, जिसके बाद मिसेस एल्म Nora को बताती हैं दैट उसके फादर की हार्ट अटैक से अचानक मौत हो गई है। अब इस इंसिडेंट के बाद 19 साल बीत जाते हैं। एट प्रेजेंट Nora 38 साल की है एंड वो अभी भी सेम टाउन में ही रहती है। वहाँ पर ही एक शॉप में जॉब करती है, जहाँ से रिसेंटली उसे फायर कर देते हैं। Nora की एक कैट होती है plato, जिससे वो बहुत प्यार करती है, बट दो दिन के बाद एक एक्सीडेंट में plato भी मर जाता है।
Nora का भाई जोई टाउन में किसी काम से आया होता है, बट वो Nora से मिलने नहीं आता क्योंकि Nora और जो के बीच पास्ट में कुछ इंसिडेंट्स हो चुके होते हैं जिस वजह से जो Nora से नाराज़ होता है एंड वो टॉकिंग टर्म्स में नहीं होते। जो Nora को इग्नोर कर देता है। At this point she feels deeply lonely and sad. इतने सारे back to back unfortunate events and past में Nora की मॉम की कैंसर से हुई सडन मौत जिससे वो अभी भी जूझ रही होती है, प्लस पास्ट में ही वो डैन नाम के एक लड़के से शादी करने वाली होती है बट दो दिन पहले बैकआउट कर लेती है। इसके अलावा वो अपनी बेस्ट फ्रेंड इजी के साथ ऑस्ट्रेलिया मूव करने वाली होती है पर उसे भी एंड मोमेंट पर कैंसिल कर देती है। पास्ट में ही वो एक बैंड में होती है जिसका नाम होता है द लेब्रिंथ्स। इसमें Nora, उसका भाई जो एंड एक फ्रेंड होता है। ये बैंड काफ़ी फेमस होने वाला होता है बट अगेन एंड मोमेंट पे Nora बैकआउट कर लेती है। सो, इतने सारे back to back bad events जिनसे वो डील कर रही होती है, प्लस प्रेजेंट में होने वाले इवेंट्स की वजह से Nora को फील होता है उसकी लाइफ का कोई मतलब नहीं है, कभी कुछ वर्कआउट किया ही नहीं एंड Nora डिप्रेशन में जाने लगती है। उसे फील होता है उसकी लाइफ यूजलेस है, वो लाइफ में कुछ नहीं कर पाई, कुछ अचीव नहीं कर पाई। All she did was hurting people and she is not even happy in life. इसी तरह Nora अपनी लाइफ एंड करने का डिसीजन लेती है, जिसके बाद एक सुसाइड नोट लिखती है। Then wine के साथ ढेर सारी एंटी डिप्रेसेंट्स खा लेती है, जिससे हमेशा के लिए लाइफ की प्रॉब्लम से मुक्ति मिल जाए। जब Nora की आँख खुलती है वो खुद को एक स्ट्रेंज प्लेस पर पाती है जो फुल ऑफ बुक्स होता है एंड टू हर सरप्राइज वहाँ पर मिसेस एल्म को देखती है जो उसके स्कूल में लाइब्रेरियन थी, जिनसे Nora काफ़ी क्लोज थी। मिसेस एल्म Nora को बताती हैं इस वक्त वो लाइफ एंड डेथ के बीच एक प्लेस है, वहाँ पर है एंड इस प्लेस का नाम है the midnight library, जो Nora को अलग अलग तरीके से लाइफ जीने के लिए अलाउ करेगी। मतलब Nora को लाइफ में जो भी रिग्रेट्स थी इस लाइब्रेरी की बुक्स के थ्रू उन रिग्रेट्स को फिक्स कर सकती है। अपनी लाइफ के प्रीवियस डिसीजंस चेंज करके वो सभी लाइफ ट्राई कर सकती है जो कर सकती थी। एंड मिसेस एल्म Nora को रिमाइंड कराती हैं इन सभी लाइफ्स में Nora को मरने से पहले एक बेस्ट लाइफ चूज़ करनी होगी। ये सब Nora को कंफ्यूजिंग लगता है क्योंकि उसे लाइफ में कोई इंटरेस्ट नहीं होता एंड वो सिंपली मरना चाहती है क्योंकि उसके अंदर जीने की अब कोई तमन्ना नहीं होती। बट Nora मिसेस एल्म की बात मान लेती है एंड खुद की डिफरेंट डिफरेंट लाइफ्स ट्राई करती है, जिससे एंड में एक परफेक्ट लाइफ चूज़ कर सके और हैप्पीली जी सके। Well, who hasn't wondered what life would be like if only.
Nora भी यही सोचती है कि क्या हुआ होता अगर उसने डैन के साथ शादी कर ली होती, क्या होता अगर भाई के साथ जो बैंड बनाया था उसे कभी छोड़ा ना होता, क्या होता अगर स्विमिंग पर गिव अप नहीं करती या अपनी बेस्ट फ्रेंड इजी के साथ ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट कर गई होती। Nora इन डिफरेंट चॉइसेस के रिजल्ट्स देखने के लिए क्यूरियस हो जाती है। सबसे पहले Nora वो लाइफ एक्सपीरियंस करने जाती है जिसमें उसने डैन से शादी की होती है। इस लाइफ में Nora शादी के कुछ टाइम बाद पाती है that Dan एक अल्कोहलिक है एंड उसके ऊपर बहुत डेट हो चुका है। प्लस वो Nora के ऊपर एक दूसरी औरत के साथ चीट कर रहा होता है। Nora रियलाइज़ करती है कि डैन हमेशा से ही मैनिपुलेटिव, डिफेंसिव एंड जेलस था। ऐसे ही Nora रियलाइज़ करती है कि इस लाइफ में वो डैन के साथ बिल्कुल खुश नहीं है। एज अ रिज़ल्ट Nora वापस लाइब्रेरी में आ जाती है। इसके बाद Nora उस लाइफ में जाती है जिसमें अपनी बेस्ट फ्रेंड इजी के साथ ऑस्ट्रेलिया मूव कर गई है। बट अगेन कुछ समय बाद Nora को न्यूज़ मिलती है कि इजी की एक कार क्रैश में मौत हो गई। एज अ रिज़ल्ट अब वो एक स्ट्रेंजर के साथ मैसी अपार्टमेंट में रह रही है, जहां अगेन वो बिल्कुल खुश नहीं है। इसके बाद Nora उस लाइफ में जाती है जहां उसने स्विमिंग परस्यू की होती है। इस लाइफ में Nora एक successful swimmer and motivational speaker होती है, बट मेंटल हेल्थ इश्यूज से जूझ रही होती है। उसका भाई जो Nora का मैनेजर होता है, बट वो Nora के मेंटल इश्यूज़ को इग्नोर करता रहता है क्योंकि उसका सारा फोकस पैसे में होता है। Nora पाती है कि इस लाइफ में भी वो खुश नहीं है। अब Nora उस लाइफ में जाती है जिसमें वो भाई एंड फ्रेंड के साथ बैंड को आगे ले जाती है एंड सक्सेसफुल सेलिब्रिटी बन जाती है। बट इवेंचुअली पाती है कि जो को ड्रग्स की लत लग गई है एंड एज अ रिजल्ट वो ओवरडोज से मर जाता है। Nora वापस लाइब्रेरी आ जाती है। Then उस लाइफ में जाती है जहाँ उसकी शादी एक रिच स्पेनिश से हो चुकी है एंड वो एक विनियर्ड ओन करती है। Nora इस लाइफ में थोड़े वक्त के लिए हैप्पी फील करती है, but she craves something more and ऐसे ही और एक्सपीरियंसेस लेने के लिए Nora अदर लाइफ्स ट्राई करती है, बट उनमें से कोई भी उसे अल्टीमेट हैप्पीनेस प्रोवाइड नहीं कर पाती। फ्रस्ट्रेटेड एंड टायर्ड Nora एक और लास्ट लाइफ ट्राई करती है जिसमें उसने डैन की बजाय अपने नेबर ऐश को डेट किया था एंड इवेंचुअली उससे शादी कर ली होती है। ऐश के साथ लाइफ ऑलमोस्ट परफेक्ट होती है। उनकी एक बेटी भी होती है। Nora कैम्ब्रिज में रहती है एंड एक philosophy प्रोफेसर होती है जो उसकी ड्रीम जॉब थी। हाउएवर Nora फील करती है वो इस लाइफ को डिज़र्व नहीं करती, ये कुछ ज़्यादा ही अच्छी है। जब वो अपने ओल्ड टाउन से गुज़र रही होती है उसे याद आता है कि वहाँ पर कितने सारे काम अधूरे रह गए जो उसे पूरे करने हैं, वो रिलेशनशिप्स जो ख़राब हुई उन्हें रिपेयर करना है। एंड फाइनली Nora वापस Midnight Library आ जाती है। इतनी सारी डिफरेंट लाइफ्स एक्सपीरियंस करने के बाद Nora को रियलाइज़ होता है कि कोई भी लाइफ पूरी तरह से परफेक्ट नहीं थी एंड वो अपनी ओरिजिनल लाइफ को ही चूज़ करती है।
एंड में Nora अपनी ओरिजिनल लाइफ में वापस आ जाती है, जहाँ खुद को हॉस्पिटल में पाती है। ठीक होने के बाद वो अपने भाई जो के साथ रिलेशनशिप ठीक करती है, देन बेस्ट फ्रेंड इजी के साथ रिकनेक्ट करती है, ऐश को डेट के लिए पूछती है, अपने पियानो लेसन्स रीशेड्यूल करती है, मिसेस एल्म से मिलने जाती है जो अब काफ़ी बूढ़ी हो चुकी होती है। एंड नॉवल उन दोनों के आखिरी चेस गेम के साथ एंड हो जाती है। अब बात करते हैं नॉवल के फिलोसॉफिकल मैसेज की, जो Matt Haig Nora की स्टोरी के थ्रू हमें देना चाहते हैं। हर लाइफ को एक्सपीरियंस करके Nora learns a lot about herself and the meaning of life. वो हर लाइफ में नोटिस करती है कुछ ना कुछ मिसिंग है, किसी भी लाइफ में सब कुछ परफेक्ट नहीं है। उसे रियलाइज़ होता है उसकी ओरिजिनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, जो प्रॉब्लम थी वो था उसका लाइफ के लिए पर्सपेक्टिव, नज़रिया। Nora हमेशा लाइफ को ऐसे देखती थी कि सब कुछ मैग्निफिसेंट, परफेक्ट होना चाहिए, but now she understands that the point of life is life itself. Nora philosophy में काफ़ी इंटरेस्टेड होती है, इसलिए पूरी नॉवल में कई फिलोसॉफिकल कोट्स स्टेट की गई हैं। सबसे ज़्यादा थोरो की quotes. In taking a lesson from Thoreau, Nora determines to alter her perception of life by experiencing solitude and then cherishing the ups and downs that come her way. Though Nora life के बारे में वैल्यूएबल लेसन लर्न करती है, बट उसे अभी भी काफ़ी चीज़ें फिगर आउट करनी होती हैं। Nora को लाइफ एक्सप्लोर करते रहना होगा, हार्ट ब्रेक्स, पेन, डिसअपॉइंटमेंट ये सब फेस करने होंगे। But again life is all about that and she realizes उसके अंदर इन सबसे डील करने का और लाइफ में आगे बढ़ने का पोटेंशियल एंड करेज है, क्योंकि तभी Nora लाइफ की वैल्यू कर सकती है, लोगों के साथ लव एंड काइंडनेस के साथ कनेक्ट कर सकती है। ये सब समझने के बाद ही उसका लाइफ के लिए परसेप्शन पूरी तरह से बदल जाता है एंड Nora लाइफ को अप्रिशिएट करने लगती है। Nora को Midnight Library में चांस मिलता है अपनी लाइफ को डिफरेंट तरीके से जीने का कि अगर उसने डिफरेंट चॉइसेस मेक की होती तो उसकी लाइफ कैसी होती। जैसे जैसे वो लाइब्रेरी में प्रेजेंट इनफाइनाइट लाइफ्स एक्सपीरियंस करती है, वैसे वैसे उसके सामने ढेर सारे क्वेश्चंस आते जाते हैं। Questions about happiness, about love, about success etcetera, कि इस सब का उसकी लाइफ में क्या मीनिंग है। Nora सारी लाइफ ट्राई करती है, अपने डिफरेंट वर्जन्स देखती है जिनके बारे में उसने सपने में भी नहीं सोचा होता। उसे हर लाइफ में कुछ ना कुछ सैक्रिफाइस करना पड़ता है एंड ये सभी लाइफ्स कुछ टाइम के लिए परफेक्ट लगती हैं, बट बाद में Nora के सामने काफ़ी चैलेंजेस पोज करती हैं, like her original life. That's how Nora discover करती है लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं and how to make it better. कैसे उसने कितनी चीज़ों को जैसे सोचा था होना चाहिए वो वैसे बिल्कुल नहीं हुई। वो रियलाइज़ करती है कि पास्ट में लिए गए डिसीजंस पर रिग्रेट करना, उसमें डूबे रहने का कोई मतलब नहीं है।
All we have is now और इस टाइम के साथ क्या करना है वो चॉइस हमारे पास अभी भी है। Through out the story Nora के कैरेक्टर का इवोल्यूशन काफ़ी फैसिनेटिंग लगता है, जो हमें भी लाइफ को डिफरेंट एंगल से देखने के लिए अलाउ करता है। मैट हेग इस नॉवल के थ्रू एक टचिंग नैरेटिव ऑफर करते हैं जो है to recognise the joy in life, और इसे वो हमें Nora की आंखों से दिखाने की कोशिश करते हैं। एज वो लाइफ में रियली क्या मैटर करता है ये ढूंढ रही होती है, इसी तरह अपना पर्सपेक्टिव चेंज करके ये रियलाइज़ करती है that no life is perfect, कुछ ना कुछ हमेशा मिसिंग रहेगा ही। सो why not life जैसी है उसे अपना पर्सपेक्टिव चेंज करके और बेहतर तरीके से जिया जाए। ये नॉवल काफ़ी फैसिनेटिंग है that look into life and हमें काफ़ी चांसेस देती है लाइफ को अलग तरीके से जीने एंड डिफरेंट एंगल से देखने का। The midnight library regrets, relationships, dreams, pet, friendship सभी के बारे में बात करती है and most importantly how to live in the present and make the most use of it. ये स्टोरी थॉट प्रोवोकिंग है जो आपको भी लाइफ के बारे में सोचने पर मजबूर कर देगी एंड क्या-क्या हो सकता था अगर आप भी पैरेलल लाइफ जी सकते। ये हमें एक होप देती है कि हम भी लाइफ में रिग्रेट्स ना करने के बजाय अगर पॉजिटिव साइड पर फोकस करें तो कितना कुछ कर सकते हैं एंड लाइफ कितनी पॉसिबिलिटीज़ प्रेजेंट करती है। अब हम इस नॉवल के ऑथर मैट हेग के बारे में बात कर लेते हैं कि उन्हें इस नॉवल को लिखने का आइडिया या इंस्पिरेशन कहाँ से मिली। हेग का कहना है, आज हम एक सुपरफिशियल दुनिया में रहते हैं जहाँ लगातार खुद को दूसरों से कंपेयर करते रहते हैं एंड खुद को पनिश करते हैं ये सोचकर कि मेरे पास परफेक्ट बॉडी नहीं है या परफेक्ट रिलेशनशिप या perfect career. Matt Haig 45 years old है, जिनका ज़्यादा फोकस इस बात पर था कि कभी-कभी हमारे पास जितना हम सोचते हैं उससे ज़्यादा होता है, it's just हम रियलाइज़ नहीं करते। रिग्रेट जो उनकी नॉवल की मेन थीम्स में से एक है, इससे मैट भी अच्छे से वाकिफ़ है। उनके 2015 में publish memoir reason to stay alive में उन्होंने अपने टीनेज ईयर्स में एक्सपीरियंस किए गए सीवियर एंग्जाइटी एंड डिप्रेशन का जिक्र किया है, जिसने उन्हें सुसाइड अटेम्प्ट करने के लिए मजबूर किया था। हेग 24 साल के थे जब उन्हें डिप्रेशन फील होना शुरू हुआ था। एक पॉइंट पर उन्हें अपनी डार्क थॉट्स के सामने बिल्कुल पावरलेस फील होने लगा। He was literally unable to see a future for himself and तभी उन्होंने लाइफ एंड करने का फैसला किया। ये सब उन्होंने अपने मेमोयर में शेयर किया है, जो यूके में नंबर वन बेस्ट सेलर बन गया था। हेग ने एक्सेप्ट किया कि Nora का कैरेक्टर इन अ वे उन्हीं से इंस्पायर्ड है, क्योंकि वो भी सेम इमोशंस जो Nora फील कर रही होती है उनसे गुजर चुके हैं। हेग ने बताया अपने ट्वेंटीज़ में काफ़ी बुरा वक्त फेस किया था एंड उस time he was also full of regrets. वो अपने लाइफ में लिए गए हर डिसीजन के लिए रिग्रेटफुल थे एंड करियर में लिए गए हर चॉइस से डिससेटिस्फाइड थे। He told in an interview, For many a year when I was a struggling writer, I regretted being a writer. I got there in the end, but it wasn't an instant success story. There are lots of regrets, but I think I am much more philosophical about it all now.
हेग मानते हैं कि अपने उस ब्रेकडाउन से वो बेटर इक्विप्ड होकर निकले एंड अब लाइफ को ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। हालांकि उनकी मेंटल हेल्थ अभी भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है, he still struggles a lot, but वो genuinely contentment, happiness and gratitude के बारे में पहले से ज़्यादा जान चुके हैं एंड लाइफ की ब्राइट साइड पर ज़्यादा फोकस करते हैं। This novel will make you wanna have a hard look at your life and make you think about the many unimportant things that you have been worrying about all your life and instead make you wanna focus on the things that really matter. This novel is very well written and thought provoking. Nora के इमोशंस काफ़ी प्रोफाउंड वे में पोर्ट्रे किए गए हैं जो स्टोरी को और एंगेजिंग बनाता है। अगर आप ये बुक पढ़ना चाहते हैं तो I would say go for it. You will definitely learn a lot. So guys, this is the end. आप इस नॉवल के बारे में क्या सोचते हैं, अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Do follow us on Instagram as well, the link is in description box. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें एंड फ्यूचर में आने वाली वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए channel subscribe and bell icon press करना ना भूलें। Thank you so much for watching.